हेलो थ्री एन फैमिली, कैसे हो आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग बढ़िया हो गए और आप सभी लोग को बढ़िया होना भी चाहिए। तो चलो फटाफट से अपने एपिसोड का एक्सप्लेन करते हैं। इलेक्ट्रिसिटी आज भी नहीं है और हवा अभी भी तेज चल रही है, बट लैपटॉप कुछ हद तक चार्ज है। तो चलो जहाँ तक चल सकते हैं चलते हैं। रात को कुछ टाइम के लिए लाइट आई थी, इसलिए फिर मैंने वीडियो की लेंथ बढ़ा दी थी, क्योंकि मुझे लग ही रहा था कि आज ऐसा हो सकता है। और फिर भी तुम लोग लाइक से सब्सक्राइब नहीं करते यार, कुछ तो सपोर्ट करो यार, मतलब अगला बंदा तुम लोग के लिए रात भर जाग रहा है। और हाँ, ice dragon gaming bro thank you यार आपके सुपर थैंक्स के लिए। तो चलो अब मैं आप लोगों को पिछला एपिसोड बता देता हूँ। पिछले एपिसोड में हमने देखा था जोयान की फाइट जूमान और मैंग झुओ से हो रही होती है, जहाँ पे बैटल काफी ज्यादा इंटेंस चलता है और उनकी काफी तगड़ी फाइट होती है, जहाँ जोयान अपने ब्यूरल टेक्निक को ओपन करता है जो काफी खतरनाक थी। साथ ही यहाँ पे जोयान ने अपनी एम्परर फ्लेम्स को भी शो किया था। हाँ, किसी का क्वेश्चन था कि यहाँ पे जोयान के पास कितनी एम्परर फ्लेम्स है, तो देखो मैं बता देता हूँ। जोयान के पास है पहले कैयोस ग्रेट एम्परर फ्लेम, दूसरा है थ्री थाउजेंड लाइटिंग फ्लेम, तीसरी है रिफाइनिंग एम्परर हेतियान और जोयान के पास तीन ही एम्परर फ्लेम है। जिसके बाद जोयान के पास रैंक सिक्स की एक हेवनली फ्लेम है, एम्परर फ्लेम है, जो की है नेदर फ्लेम, बट जोयान ने अभी उसे रिफाइन नहीं किया। और इसके बाद जोयान के पास एक फ्लेम है लीफ फ्लेम, लेकिन वो अभी भी फुल्ली मेच्योर नहीं और काफी वीक है। उसे जोयान मिंगयांग डिवाइन डोमेन में जाकर रिफाइन करेगा, जो आगे की कहानी है आगे देखेंगे। देन हमने देखा था जोयान समझ जाता है कि इनसे फाइट करने का कोई मतलब नहीं है, तो वो वहां से भागता है। तभी वो दोनों लोग भी अपनी एक स्लॉट फॉर्मेशन को क्रिएट करके जोयान के ऊपर एक स्लॉट पीछे लगा देते हैं, लेकिन तभी वहां पे स्पिरिट किंग आ जाता है जो कि मैंग जुओ को तो आसानी से मार देता है और जूमान यह देखकर तुरंत ही वहां से भाग जाता है, जिसके कारण स्पिरिट किंग उसका पीछा करने तो जाता है, लेकिन तभी उसे याद आता है कि जोयान उसे पकड़ना जरूरी है, इसलिए वो जोयान के पीछे भागने लगता है। और ये एपिसोड मैंने वहीं पे एंड किया था, तो ये वाला एपिसोड स्टार्ट होता है जस्ट वहीं से। तो इस एपिसोड की स्टार्टिंग में हमें दिखाया जाता है जहाँ सोल डेमन कहता है आइए देखते हैं आप कहाँ तक दौड़ सकते हैं। और इसके बाद स्पिरिट किंग की पावरफुल अटैकों के कारण ये हरा भरा जंगल बंजर रेगिस्तान में तब्दील हो चुका होता है। और इसके बाद वो अपनी आंखों को उठाकर दूर जो यान को देखता है तो काफी ज्यादा हंसने लगता है, जिसके बाद वो अपनी ओरिजिन को इसे एक काफी बड़े हैंड क्लॉ को क्रिएट कर कर सीधा ही जो यान की तरफ बढ़ा देता है और उसे जो यान को पकड़ लेता है। हालांकि जैसे ही उसने जो यान को पकड़ा था तो उसका वो एक्साइटमेंट जो कि काफी ज्यादा हाई लेवल पर था तुरंत ही उदास भी हो जाता है और खत्म हो जाता है एक्साइटमेंट, क्योंकि ऑब्वियसली ये जो यान की ट्रांसफॉर्मेशन बॉडी थी, जिससे सोल स्पिरिट किंग तुरंत ही कहता है तुम मुझे बेवकूफ बनाने की हिम्मत करते हो। और इतना कहते ही स्पिरिट किंग आसमान में आ जाता है और तुरंत ही हंसते हुए आसपास देखने लगता है और चिल्लाते हुए कहता है जो यान बाहर आओ, एक्सट्रीम स्टार ग्रुप के वो दो गार्बेज उन्हें मैंने मार दिया है। लेकिन फॉरेस्ट में कोई भी हलचल नहीं होती। ये देखकर स्पिरिट किंग का चेहरा थोड़ा सा टेढ़ा होता है और उसे काफी ज्यादा गुस्सा आता है और वो समझ गया था क्योंकि जोयान खुद बाहर नहीं आ रहा तो वो केवल जोयान को बाहर लाने के लिए मजबूर कर सकता था। दूसरी तरफ फॉरेस्ट के अंदर जोयान एक काफी घने से पेड़ के अंदर छुपा हुआ होता है। फूल पत्तियों के अंदर से वो स्पिरिट किंग को भी देख सकता था। साथ ही अपनी स्पिरिट स्पिरिचुअल पावर और हिडन टेक्निक दोनों का यूज करके जोयान ने पूरी तरीके से अपने ऑरे को हाइड कर लिया था। और स्पिरिट किंग के बोलने के बाद भी जॉन के फेस एक्सप्रेशन बिल्कुल भी नहीं बदलते और वो चुपचाप मैंग जुओ की डेड बॉडी को देखता है एक लाश के पीछे जो डली हुई थी। साथ ही इस टाइम पे जोयान उसकी डेड बॉडी को लूटना चाहता था क्योंकि जोयान को स्टार पावर चाहिए थी स्टार साइलेंट स्टेप के कल्टीवेशन के लिए।
जिसके बाद जोयान कहता है, मुझे इस आदमी से जल्द से जल्द छुटकारा पाना होगा। उसने वास्तव में एक्सट्रीम स्टार ग्रुप के एक मोनार्च एम्परर लेवल के वॉरियर को केवल एक ही अटैक में मार दिया। कम से कम उसके पास जो पावर होगी वो नॉर्मल एम्परर कल्टीवेशन से तो कहीं ज्यादा होगी। और अगर हम फाइट भी करते हैं तो मुझे लगता है मैं केवल उसके साथ फाइट में एंग्री बुद्धा लोटस का ही यूज कर सकता हूँ। हालांकि जब जोयान ये सब सोच रहा होता है तभी एक आवाज आती है, मामू कैसा रहेगा अगर इसे अपन दोनों मिलकर चूतिया बनाते हैं, देख मैं इसका ध्यान डाइवर्ट करूंगा और तू मौके का फायदा उठाकर यहाँ से निकल लेना। जोयो की आवाज को सुनकर जोयान थोड़ा सा हैरान होता है और उसे पता था कि जोयो की पावर काफी हद तक ठीक हो चुकी है और प्रेजेंट टाइम पे उसके पास नॉर्मल एम्परर कल्टीवेशन लेवल के वर्ड से लड़ने की पावर है। लेकिन फिर भी जोयान चौंकते हुए स्पिरिट किंग की तरफ देखता है, जिसके बाद जोयान देख सकता था स्पिरिट किंग के हाथों में काफी पावरफुल और स्ट्रॉन्ग ओरिजिन कोई दिखाई देती है, जैसे ऐसा लग रहा होता वो हेवन और अर्थ की दोनों की ओरिजिन कोई को कंट्रोल कर सकता हो। ये देखकर जोयान तुरंत ही कमिटेड तरीके से चिल्लाते हुए कहता है, जोयो चलो साथ में मिलकर इस बंदे से लड़ते हैं और इसकी लंका लगा देते हैं। और इस टाइम पे तो स्पिरिट किंग की हरकतों को देखकर जोयान का खून खौल उठ रहा होता है। तभी जोयो जब ये सुनता है तो तुरंत ही चौंकते हुए कहता है, ये हुई ना बात मामू, चल चलते हैं, मैं महाशक्तिशाली महापावरफुल गोल्डन ड्रैगन हूँ, मैं इससे नहीं डरता। दूसरी तरफ स्पिरिट किंग के हाथों में ओरिजिन कोई उसके हाथ से फ्लक्चुएट हो रही होती है और उसके हाथ के इशारों से चल रही होती है। साथ ही वो एम्परर कल्टीवेशन लेवल का एक्सपर्ट था तो उसकी ओरिजिन कोई में कंट्रोल और भी ज्यादा अच्छा हो गया था और उसका ओरिजिन क्रिस्टल उसमें भी ओरिजिन कोई काफी ज्यादा थी और उसकी ओरिजिन कोई चेन अदर लोगों के कंपेरिजन में काफी स्ट्रॉन्ग भी थी, जिसके कारण जोयान और उसके बीच में काफी बड़ा डिफरेंस था। हालांकि एम्परर कल्टीवेशन लेवल के वॉरियर को ग्रेट वर्ल्ड में सबसे स्ट्रॉन्ग नहीं माना जा सकता था, फिर भी उन्हें एक पावरफुल पर्सन माना जा सकता था और उनकी स्ट्रॉन्ग ओरिजिन क्वी के कारण उनके हाथ के जो एम्परर स्किल्स थे वो और भी ज्यादा स्ट्रॉन्ग थे। हालांकि तभी स्पिरिट किंग तुरंत ही कहता है, जियो यान तुम अभी तक बाहर क्यों नहीं आए? अगर तुम बाहर नहीं आते तो फिर मैं इस जंगल को ही नष्ट कर दूंगा। और उसके हाथों से एक काफी बड़ा बवंडर सा क्रिएट हो जाता है। साथ ही एम्परर कल्टीवेशन लेवल के वॉरियर के गुस्से की जो पावर थी वो पहले ही पहाड़ों को डिस्ट्रॉय करने, शहरों को डिस्ट्रॉय करने और किसी भी चीज को डिस्ट्रॉय करने की पावर रखती थी। और जैसे ही स्पिरिट किंग का हाथ हिलने वाला होता है कि तभी उसकी भौहें अचानक से स्लैश होती हैं और वो एक लाइटिंग की साइन को कुछ दूर की तरफ जाते हुए देखता है जो कि उस डायरेक्शन से उसकी तरफ ही आ रही होती है। हालांकि तभी स्पिरिट किंग जो कि अपनी ओरिजिन को चारों तरफ फ्लक्चुएट कर रहा था तुरंत ही अपने सेंसेस से फील करते हुए कहता है, एक और ट्रांसफॉर्मेशन पिल, और एरोगेंटली स्माइल करता है। जिसके बाद स्पिरिट किंग तुरंत ही अपनी ओरिजिन कुई से काफी सारे पल पर कुई पिलर्स को क्रिएट करता है और उन्हें तुरंत ही अपने आसपास चारों तरफ से शूट कर देता है, जिससे आसपास जोयान के जितने भी इल्यूजनरी क्लोन उसकी तरफ बढ़ रहे होते सारे के सारे डिस्ट्रॉय होकर ओरिजिन कुई में चेंज हो जाते हैं और गायब हो जाते हैं, जिससे स्पिरिट किंग के फेस इंप्रेशन बिल्कुल भी नहीं बदलते। और वो अपने हाथ के बवंडर को लेकर जंगल के अंदर घुसने ही वाला था कि तभी उसके पीछे अचानक से एक सीटी की आवाज आती है और व्हाइट टाइगर काफी स्पीड से उसकी तरफ अटैक कर देता है और व्हाइट टाइगर के अंदर जोयान काफी सीरियस तरीके से खड़ा हुआ होता है।
ये देखकर स्पिरिट किंग खुश होते हुए कहता है, तुम मरना चाहते हो? और काफी खुश होता है जोयान को अपने ऊपर अटैक करता हुआ देखकर, क्योंकि उसे पता था कि उसकी रेजिस्टेंस पावर पहले ही काफी ज्यादा पावरफुल है और ये नन्हा सा मोनार्च एम्परर वास्तव में उसे चैलेंज करना चाहता था, तो ये केवल इसका हसीन सपना था। जिसके बाद स्पिरिट किंग तुरंत ही अपने हाथ के बवंडर को व्हाइट टाइगर की तरफ शूट कर देता है, जिसके बाद जोयान का व्हाइट टाइगर जैसे ही उस बवंडर से टकराता है तो कुछ टाइम के लिए रुक जाता है और जोयान अपने व्हाइट टाइगर को स्ट्रगल करता हुआ देख सकता था, इसीलिए वो तुरंत ही व्हाइट टाइगर से पीछे आ जाता है और जोयान की बॉडी के चारों तरफ उसकी एम्परर फ्लेम्स आ जाती हैं जो जोयान को सपोर्ट कर रही होती है। तभी स्पिरिट किंग हंसते हुए कहता है, आपकी एम्परर फ्लेम्स और हिडन टेक्निक्स जो आपकी पावर को बढ़ा सकती हैं उन सभी को इस किंग को दे दो। और इसके बाद स्पिरिट किंग अपनी पावरफुल पंच को क्रिएट करके जोयान के ऊपर अटैक करने ही वाला था कि तभी अचानक आसमान में एक पर्पल गोल्डन फ्लेम दिखाई देती है और इसके बाद आसमान में ऐसा लगता है कि जैसे किसी पावरफुल ड्रैगन का रोर सुनाई दिया हो और इसके अगले ही पल वो purple golden flame powerful roar के साथ तुरंत ही आगे की तरफ बढ़ने लगती है और उसके अंदर से एक एल्यूजनरी छोटा सा हैंड एक पंच में कन्वर्ट होता है और उस पंच के ऊपर एक अजीब सा दाव पैटर्न होता है जो सीधा ही स्पिरिट किंग की तरफ बढ़ने लगता है। तभी जियो पंच को अटैक करते हुए कहता है, ड्रैगन टैबलेट हैंड। और इसके बाद जो अपने पांचों ही उंगलियों को खोल देता है, जिससे ऐसा फील होता है कि उसके पास कोई काफी बड़ी एशियंट सील मेथड हो, जिसके कारण आसपास का एटमॉस्फेयर भी चेंज होने लगा था और वो सीधा ही स्पिरिट किंग की तरफ बढ़ गया होता है। ये देखकर स्पिरिट किंग तुरंत ही कहता है, डैम इट। उसका पूरा ही ध्यान जोयान के ऊपर था और जोयो के अटैक से बचने या कि उसके अटैक के अगेंस्ट अटैक करने के लिए उसके पास ज्यादा टाइम और ताकत नहीं थी, इसलिए तुरंत ही वो एक पावरफुल रोर करता है जिससे एक साउंड वेव जनरेट होती है और उसके आसपास काफी पावरफुल रिच ओरिजिन को आ जाती है। और ये जो साउंड वेव सोनिक टेक्निक होती है, हालांकि ये इंटरमीडिएट मोनार्क स्पेल होती है, फिर भी इसका इफेक्ट काफी ज्यादा पावरफुल था, जो कि पहाड़ों को चकनाचूर करने के लिए और एम्परर कल्टीवेशन लेवल के वॉरियर और स्पिरिट किंग द्वारा यूज किए जाने के बाद इसका इफेक्ट और भी ज्यादा बढ़ गया था, जिसके बाद तो ये नॉर्मल एम्परर के लिए भी काफी मुश्किल खड़ी करने के लिए पर्याप्त थी। हालांकि उसी टाइम पे जियो जियो की आंखों में एक कोल्ड साइन आती है और उसके पर्पल कलर के ड्रैगन स्केल्स अपीयर होते हैं जो तुरंत ही उसके कानों को ढक लेते हैं, जिससे सारी ही साउंड वेव्स तुरंत ही दूर हो जाती हैं उससे। और इस टेक्निक का जियो पर घंटा कोई भी इफेक्ट नहीं पड़ता। और दूसरी तरफ जियो का हाथ जायंट टैबलेट सील में बदल गया था, जो कि सीधा ही स्पिरिट किंग की तरफ सूट हो गया था और उसकी टक्कर के कारण स्पिरिट किंग काफी पीछे की तरफ धकेल जाता है और काफी पेनफुल तरीके से रोर करने लगता है, जैसे उसे काफी ज्यादा पेन हो रहा हो। और इसके कारण उसका ध्यान डाइवर्ट होता है और उस जायंट बवंडर से भी उसका कंट्रोल खो जाता है, जिससे जोयान का व्हाइट टाइगर भी इस अटैक के झटके से ब्लास्ट हो जाता है और जोयान ओरिजिन क्विक फ्लक्चुएशन के कारण पीछे की तरफ उड़ता है और अपने विंग्स का यूज करके खुद को कंट्रोल करता है। और आसमान में दो पावरफुल अटैकों के ब्लास्ट के कारण आधे से ज्यादा जंगल पहले ही डिस्ट्रॉय हो चुका होता है और जंगल के अंदर काफी दो बड़े बड़े गड्ढे दिखाई देते हैं, जिससे चारों तरफ रेत बह रही होती है। तभी जो ये आसमान में खड़े हुए कहता है, ये मोटा तो बिल्कुल गेड़े के जैसा है, इसकी स्किन काफी ज्यादा हार्ड है, मेरा तो पूरा हाथ ही सुन्न हो गया। और इसके बाद वो स्पिरिट किंग के गड्ढे को देखता है जहाँ पे बेचारा धराशायी हो गया था। तभी उस गड्ढे से अचानक से एक तेज चिल्लाने की आवाज आती है और एक बड़ी सी चट्टान उड़ती हुई आसमान में आती है, जिसके पीछे स्पिरिट किंग भी आ जाता है और उसकी आंखों में काफी गुस्सा होता है।
जिसके बाद वो जोयो को काफी एरोगेंटली और गुस्से में देखता है और वो जोयान को जियो यो को हर हालत में मारना चाहता था। दूसरी तरफ जियो यो भी काफी ज्यादा सीरियस होता है। तो हमारा जियो यान चूतिया है, उससे बोलो ना कोई कि वो एंग्री बुद्धा लोटस क्रिएट करे, कि साले को पिटने के बाद ही दिमाग आता है। हालांकि तभी जोयो स्पिरिट किंग को देखता है तो अचानक ही उसे हंसी आने लगती है, जिसके बाद वो कहता है ये इतना भी डरावना नहीं है, कम से कम इसे कुछ चोटें तो आई हैं, लगता है मेरा फटका काफी तगड़ा था। जिसके बाद वो स्पिरिट किंग के फटे हुए कपड़े देखता है और उसकी गर्दन में भी कुछ कट के निशान को देखता है, जिससे जोयो समझ गया था ड्रैगन हैंड टैबलेट से इसे काफी हद तक चोट आई है। साथ ही उसकी पीठ से ब्लड भी बह रहा था। तभी स्पिरिट किंग कहता है मैं तुम्हें पकड़कर टुकड़े टुकड़े में फाड़ दूंगा। और इसके बाद स्पिरिट किंग काफी पावरफुल तरीके से रोड करता हुआ अपनी ओरिजिन कुई को फुल एक्सट्रीम लेवल पर चार्ज करता है और जियो यो की तरफ दौड़ पड़ता है। और इस टाइम पे वो किसी भी हालत में जियो यो की गर्दन पकड़ना चाहता था, लेकिन जियो यो बड़ी मुश्किल से उसके अटैक से डॉज करता है। लेकिन फिर भी स्पिरिट किंग की उंगलियां जियो यो के कंधे में घुस चुकी थी, जिसके पावरफुल सोनिक वेब, जिसके पावरफुल ओरिजिन कुई के फ्लक्चुएशन से जियो यो सीधा ही जमीन पे जाकर गिरता है। हालांकि तभी स्पिरिट किंग जो कि काफी ज्यादा गुस्से में होता है तुरंत ही अपने हाथ में ओरिजिन कुई को कंडेंस करता है और उसके हाथों में एक काफी बड़ा क्वी ब्लेड दिखाई देता है जो सीधा ही जियो यो की तरफ बढ़ रहा होता है। और जैसे ही वो ब्लेड जियो यो की चेस्ट के आर पार होने ही वाला होता है कि तभी हमारा प्रेजेंट टाइम पे इसे हम चूतिया कहेंगे क्योंकि एंग्री बुद्धा लोटस यूज नहीं कर रहा, जियो यान व्हाइट टाइगर स्पिरिट सीलिंग फ्रेश का यूज करता है। और जियो यो जो कि जमीन पे गिरने वाला होता है उसके जमीन पे गिरने से पहले ही जियो यान उसे पकड़ लेता है और इसके बाद अपने व्हाइट टाइगर को स्पिरिट किंग की तरफ बढ़ा देता है। और जैसे ही स्पिरिट किंग व्हाइट टाइगर की तरफ देखता है तभी जोयान तुरंत ही घूमता हुआ स्पिरिट किंग की तरफ चार्ज होता है और तुरंत ही स्काई स्लिप फिस्ट का अटैक स्पिरिट किंग के पेट की तरफ कर देता है। जिसके बाद जोयान स्काई स्लिप फिस्ट के सेकंड फॉर्म हेवनली फिस्ट का यूज करता है और तुरंत ही एक और पंच स्पिरिट किंग के पेट पे मार देता है। और इस टाइम पे स्पिरिट किंग को जब जोयान की पूरी ही ताकत के साथ दो पंचों का सामना करना पड़ता है तो भले ही स्पिरिट किंग कितना भी ज्यादा पावरफुल क्यों ना रहा हो, वो तुरंत ही ब्लड की वॉमिटिंग करते हुए काफी पीछे की तरफ उड़ता हुआ जाता है। इस टाइम पे जोयान की स्पिरिचुअल पावर चारों तरफ फैली हुई होती है और वो स्पिरिट किंग को काफी लॉन्ग टाइम से ऑब्जर्व कर रहा था और उस पर अटैक करने के लिए एक अच्छे ही मूवमेंट का इंतजार कर रहा था। और जब उसने जोयो के साथ फाइट में स्पिरिट किंग को बिजी देखा तो उस पर सबसे पावरफुल और खतरनाक अटैक करने का टाइम निकाल कर जोयान उस पर अटैक कर देता है। स्पिरिट किंग की बॉडी को उड़ता हुआ भेजने के बाद जोयान अचानक से हाँफने भी लगता है। हालांकि उसने heavenly emperor fire burning body का यूज किया था जिससे उसकी पावर तो बढ़ गई थी, लेकिन इसके कारण काफी देर तक यूज करने के कारण जोयान की जो बॉडी थी वो हल्का हल्का जला हुआ फील कर रही होती है, जिससे जोयान की जो ओरिजिन की थी वो भी काफी ज्यादा वायलेट हो गई थी और जोयान की बॉडी में जो उसे पेन हो रहा था उसकी तो बात करने की ही जरूरत नहीं थी। तभी जो यो भी जल्दी से गड्ढे से बाहर निकलता है। ये देखकर जोयान तुरंत ही जो यो की तरफ जाता है तो वो देख सकता था कि जो यो के कंधे पर चोट लगी हुई है जिससे पल पल गोल्डन ब्लड की ड्रॉप्स निकल रही हैं और उसके कंधे पर उंगलियों के पांच साफ साफ निशान थे। तभी जो यो स्माइल करते हुए कहता है मामू अपन ठीक है, अपन महाशक्तिशाली गोल्डन ड्रैगन है। हालांकि उस बंदे को इतनी हैवी चोटें लगी हैं पर उसका और जरा भी वीक नहीं हुआ। सच में एम्परर कल्टीवेशन लेवल का एक्सपर्ट काफी ज्यादा पावरफुल होता है। और इसके बाद उस जगह पर देखता है जहाँ पे उड़ता हुआ स्पिरिट किंग गया, गया था। तभी जैन भी कहता है शायद यही एम्परर कल्टीवेशन और एम्परर के बीच की पावर गैप है। जिसके बाद जॉन कहता है हम इसे अब और ज्यादा टाइम तक नहीं खींच सकते। Heavenly emperor fire binding body का मैंने काफी लॉन्ग टाइम से यूज किया है, जिससे मेरी बॉडी अब और देर तक इसे सर्वाइव नहीं कर पाएगी। जिसके बाद जोयान जोयो की तरफ देखता है और अपने मुंह से ब्लड के निशानों को पूछता है, तो जोयो भी कहता है ठीक है, मैं जानता हूँ उसे कैसे रोकना है, इसीलिए मैं उसे रोकता हूँ। जिसके बाद जोयो अपने हाथ को फ्लिप करता है तो उसके हाथ में वही गदा आ जाती है जिसे जोयो ने ड्रैगन प्राइडफुल गदा नाम दिया था, जो कि हाई ग्रेड स्पीड वेपन थी जिसे उसने इंजिक्सवान से पाया था। लेकिन इसे कंटिन्यू स्ट्रॉन्ग करने और रिफाइन करने के बाद जोयो ने इसे पहले ही हेवनली ग्रेड तक पहुंचा दिया था, जिससे ये और भी ज्यादा पावरफुल हो गया था। तभी जॉन कहता है ध्यान से, जिसमें जियो अपना सिर हिलाता है और कुछ सोचने के बाद जोयान बॉडी ट्रांसफॉर्मेशन पिल निकालता है और उसे जोयो को दे देता है। जोयो के उस पिल को खाते ही तुरंत ही जोयो के नाइन एल्यूजनरी क्लोन हवा में तैरने लगते हैं। तभी जोयान कहता है इन एल्यूजनरी क्लोन्स को यूज करके उसे कुछ देर के लिए बेवकूफ बनाने में तुम्हें कैपेबल होना चाहिए। जिसके बाद जोयो तुरंत ही इस जगह से थोड़ा सा पीछे हट जाता है, क्योंकि प्रेजेंट टाइम पे जोयान की बॉडी के अंदर की जो ओरिजिन कोई थी वो काफी ज्यादा वाइल्ड थी और इस टाइम पे जोयान इस टाइम का यूज एंग्री बुद्धा लोटस को एक्टिवेट करने के लिए करना चाहता था और इस वाइल्ड क्वी के कारण हो सकता है कि उसके एफर्ट सक्सेसफुल ना होते, इसलिए वो इस जगह से थोड़ा सा दूर चला जाता है। हालांकि जोयान के माउंटेन से कुछ दूर जाने के बाद ही एक जोरदार धमाके के साथ एक पूरा का पूरा माउंटेन डिस्ट्रॉय हो जाता है और इसके बाद एक आवाज आती है, मैं आज तुम सभी लोगों को मार दूंगा। और इसके बाद स्पिरिट किंग हवा में उड़ता हुआ ऊपर आ जाता है और एक एम्परर कल्टीवेशन लेवल के वॉरियर की पूरी ही पावर अचानक से सौ होती है, जो कि जंगल के एक बहुत बड़े हिस्से को तुरंत ही राख में बदल देती है। जिसके बाद स्पिरिट किंग के नाराज होने के साथ ही वहां पे एक काफी बड़ा बवंडर क्रिएट हो जाता है, जो कि दर्जनों मील के एरिया को तुरंत ही सब कुछ डिस्ट्रॉय कर देता है। और एम्परर कल्टीवेशन लेवल के वॉरियर का गुस्सा आसपास की चीजों को डिस्ट्रॉय करने के लिए पहले ही काफी था। तभी जियो यो उसे देखते हुए तुरंत ही कहता है ये आदमी, और उसके चेहरे की स्माइल गायब हो जाती है और वो सीरियस हो जाता है। उसने फील किया था कि इस बंदे की पावर इन जिक्सवान के कंपैरिजन में काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग है और अगर वो यहाँ पे जीत भी सकता है तो भी उसे जो कीमत चुकानी होगी वो काफी ज्यादा खतरनाक होगी। इसलिए जोयो अपने गधे को कसकर पकड़ लेता है और काफी स्पीड के साथ स्पिरिट किंग की तरफ दौड़ पड़ता है। साथ ही जोयो ने यह भी देखा था सामने वाले बंदे ने जो ऑरा प्रोड्यूस किया है वो पहले ही उसके एक्सट्रीम लेवल पर है और यह ऑरा या पावर कुछ ऐसी नहीं थी जिससे वो आसानी से निपट सकता था या डील कर सकता था। दूसरी तरफ जोयो को अपनी तरफ भागता हुआ देखकर स्पिरिट किंग की आंखों से किलिंग इंटेंट ऑरा निकलने लगता है और वो एक पावरफुल रोर करता है, जिसके बाद वो अपनी पांच उंगलियों को खोलता है और एक स्ट्रॉन्ग वेव के साथ बाहर निकलता है। और ये कोई पिलर कुछ ऐसा होता है जैसे कि ये स्पेस को भी क्रैक कर सकता था। इस टाइम पे जोयो ने भी अपने दांत पकड़े जकड़े हुए होते हैं, उसके कपड़े फटे हुए होते हैं और फटे हुए कपड़ों के अंदर से उसकी ड्रैगन स्केल बॉडी देखी जा सकती थी जो कि ड्रैगन स्केल से ढकी हुई होती है। साथ ही जोयो ने अपने हाथ में एओ लॉन्ग गदा कसकर पकड़ रखी थी और इसके बाद वो उस गधे को ओरिजिन कुई की तरफ अटैक कर देता है, जो ओरिजिन कुई पिलर उसकी तरफ उड़ता हुआ आ रहा था। हालांकि जैसे ही जोयो का गदा और पिलर आपस में टकराते हैं तो वो पिलर कुछ टाइम के लिए रुक जाता है, लेकिन इसके बाद वो जोयो के गधे को सप्रेस करते हुए एक बार फिर से जोयो की तरफ बढ़ने लगता है। ये देखते ही जोयो तुरंत ही कहता है डैम इट, और अपने गधे को वापस बुलाकर अपनी स्टोरेज रिंग में रख लेता है। उसे पता था कि उसका वेपन भले ही हल्का सा अपग्रेड हो गया हो, लेकिन अभी भी ये स्पिरिट किंग को नुकसान पहुंचाने के काबिल नहीं है, जो कि अपनी ट्रू पावर के साथ फाइट कर रहा है। इसीलिए जोयो तुरंत ही कहता है ड्रैगन हैंड टैबलेट, और इसके बाद एक पर्पल गोल्डन लाइट जोयो की पूरी बॉडी को लगभग ढक देती है और एक कोई और जो कि लगभग हर एक चीज को सप्रेस करने के लिए लग, पावरफुल लग रहा था, अचानक से अपेयर हो जाता है। तभी स्पिरिट किंग इस अटैक को देखते हुए तुरंत ही कहता है, छोटी मोटी चालें। और इसके बाद वो काफी एरोगेंटली स्माइल करता है। साथ ही स्पिरिट किंग का ये, ये सडन अटैक था और स्पिरिट किंग को पूरा भरोसा था कि उसे जो यो के साथ फाइट करने के लिए अपनी पूरी ही पावर का यूज करने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं थी। इसीलिए भले ही जो यो ने उसके पिलर को डिस्ट्रॉय कर दिया हो, लेकिन ये अभी भी उसका स्ट्रॉन्ग अटैक नहीं था। जिसके बाद स्पिरिट किंग तुरंत ही कहता है, स्पिरिट डेमन आर्म। और उसके बाद उसका हाथ राइट हैंड अचानक से कांपने लगता है और एक अजीब सी लाइट चारों तरफ फैलने लगती है, जो कि कुछ ही मोमेंट के अंदर कुछ मील तक लंबा एक हैंड में क्रिएट हो जाता है। और उसके बाद वो हैंड काफी स्ट्रांगली और पावरफुल तरीके से जो यो की तरफ बढ़ने लगता है और जो यो को जकड़ लेता है। और इससे पहले कि स्पिरिट किंग कुछ कर पाता, उसके हाथ में जोयो अचानक से कांपने लगता है और बॉडी ट्रांसफॉर्मेशन पिल के कुई में बदलकर गायब हो जाता है। ये देखकर स्पिरिट किंग गुस्से में चिल्लाते हुए कहता है, बास्टर्ड, ये वास्तव में बॉडी ट्रांसफॉर्मेशन पिल है। जिसके बाद स्पिरिट किंग गुस्से से चारों तरफ देखते हुए कहता है, चलो देखते हैं तुम कब तक छिप सकते हो और कहाँ छिप सकते हो। जिसके बाद स्पिरिट किंग के हाथों में अचानक से कुछ कोई चीज दिखाई देती है जो कि पावरफुल तरीके से फॉरेस्ट की तरफ सूट हो जाती हैं और फॉरेस्ट में गिरते ही वो काफी सारे क्रैक्स को क्रिएट करने लगती हैं और जहां जहां भी ये कोई चेंज बढ़ रही होती है वहां का फॉरेस्ट पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय होता जा रहा होता है। साथ ही स्पिरिट किंग का मानना था कि जो यो जहां पे छिप सकता है वो केवल एक ही जगह थी और वो थी ये फॉरेस्ट। साथ ही उसकी कोई चेनों से काफी सारा फॉरेस्ट डिस्ट्रॉय होने लगता है, जिस आसपास धूल ही धूल छा जाती है। तभी अचानक से धूल से एक फिगर निकलती है जो कि दूर आसमान की तरफ उड़ जाती है। साथ ही उस फिगर को देखकर स्पिरिट किंग के फेस इंप्रेशन बिल्कुल भी नहीं बदलते, क्योंकि उसने फील कर लिया था ये केवल एक इल्यूजनरी क्लोन है जिसे बॉडी ट्रांसफॉर्मेशन पिल से बनाया गया है। तभी पहाड़ की चट्टान के पीछे जोयो, इस टाइम पे जोयो उसे देखकर तुरंत कहता है, इस ओल्ड मैन के जो सेंसेस है वो इतने ज्यादा पावरफुल कैसे हो सकते हैं। साथ ही जोयो जो कि एक चट्टान के पीछे टका हुआ होता है, छिपा हुआ होता है, वो देख सकता था कि एक ओरिजिन कोई चेन उससे महज हजार फीट दूर पर जाकर टकराई है। साथ ही इस टाइम पे जोयो अपने ब्लड और जोयान के बीच के रिलेशन पर ट्रस्ट करके जोयान की जगह का पता लगाने में कैपेबल था और इस टाइम पे जोयान जोयान की जगह को वो फील कर सकता था। हालांकि उसी टाइम पे एक काफी खतरनाक औरा चारों तरफ फैल जाता है, यहाँ तक कि स्पिरिट किंग भी इसे फील कर सकता था। दूसरी तरफ जोयो भी अचानक से गुस्से से रोर करते हुए जोयान के द्वारा दी गई बॉडी ट्रांसफॉर्मेशन पिल को खा लेता है। दूसरी तरफ जोयान के सभी इल्यूजनरी क्लोन जो कि फॉरेस्ट के अंदर छिपे हुए थे तुरंत ही छलांग लगाते हुए बाहर आ जाते हैं और सीधा ही स्पिरिट किंग की तरफ दौड़ने लगते हैं। दूसरी तरफ जोयो के भी नाइन इल्यूजनरी क्लोन्स उसके बगल में खड़े हो जाते हैं। हालांकि दूसरी तरफ अपनी तरफ बढ़ रही इन सभी ह्यूमन फिगर्स को देखता है तो soul demon I mean spirit king भी काफी ज्यादा शॉक हो जाता है, क्योंकि वो सभी लोग जोयान की तरह दिख रहे थे और उसे नहीं पता था कि इतने सारे लोगों में ओरिजिनल जोयान है या नहीं। जिसके बाद स्पिरिट किंग अचानक ही एक powerful sonic wave attack generate करता है, जिससे काफी सारी इल्यूजनरी फिगर्स तुरंत ही डिस्ट्रॉय होकर गायब हो जाती है। लेकिन उसी टाइम पे जैसे ही वो इल्यूजनरी फिगर्स गायब हुई थी, स्पिरिट किंग को अचानक से कुछ फील होता है और इससे पहले कि वो कुछ कर पाता उसके पीछे एक जोरदार चीख सुनाई देती है और टेन ह्यूमन फिगर्स दिखाई देती है जो कि जो यो और उसके इल्यूजनरी क्लोन्स होते हैं। ये देखकर स्पिरिट किंग हंसते हुए कहता है, बेकार की चालें, क्या तुम्हें सच में लगता है तुम मुझे हरा सकते हो? और इसके बाद वो अपनी सेंसेस से फील कर सकता था कि इन टेन इल्यूजनरी फिगर्स में से एक ओरिजिनल जियो यो भी है। जिसके बाद स्पिरिट किंग एक जोयो के ऊपर पावरफुल पंच से अटैक करता है और उस पंच के कारण जोयो बिना किसी आवाज के गायब हो जाता है, जिससे पता चलता है कि ये जोयो की एल्यूजनरी फिगर थी। और इसके बाद ऐसे ही वो पांच बार और अटैक करता है, लेकिन जोयान की एल्यूजनरी जोयो की एल्यूजनरी फिगर्स होती हैं। हालांकि जैसे ही वो सिक्स्थ पंच जोयो के ऊपर शूट करता है तभी जोयो अचानक से लेफ्ट तरफ मुड़कर बड़ी मुश्किल से उसके अटैक को डॉच करता है। ये देखकर स्पिरिट किंग हंसते हुए कहता है तो आखिरकार मैंने तुम्हें ढूंढ ही लिया। जिसके बाद उसके हाथ से एक ओरिजिन कोई चेन सीधा ही जोयो की पीठ की तरफ शूट हो जाती है और पीठ पे टकराते ही जोयो का चेहरा सफेद हो जाता है और पल पल गोल्डन ब्लड की वोमिटिंग करने लगता है। जिसके बाद वो अपनी ओरिजिन कोई चेन से जोयो को चारों तरफ कसकर लपेट देता है और इसके बाद स्पिरिट किंग काफी जोर जोर से हंसने लगता है क्योंकि उसका काफी ज्यादा गुस्सा शांत हो गया था। जिसके बाद वो मजाक उड़ाते हुए कहता है जो यान कहाँ है, क्या उसने वास्तव में तुम्हें पीछे छोड़ दिया और खुद भाग गया? जिसके बाद एरोगेंटली स्पिरिट किंग चिल्लाते हुए कहता है मैं देखना चाहता हूँ वो आखिरकार कहाँ तक दौड़ सकता है। एम्परर कल्टीवेशन लेवल के नीचे किसी भी चींटी से मुझे कोई भी डरने की जरूरत नहीं है। और इस टाइम पे वो जोयो को काफी पेन में देखकर काफी ज्यादा खुश हो रहा होता है। हालांकि तभी जोयो अचानक से किसी अननोन रीजन के साथ हंसने लगता है और जोयो काफी ज्यादा खुश दिखाई दे रहा होता है और एक डायरेक्शन की तरफ देखता है। तभी जोयो के फेस इंप्रेशन को देखकर स्पिरिट किंग तुरंत ही कहता है क्या? और इसके बाद वो काफी ज्यादा शक भरी नजरों से उसी डायरेक्शन पे जो यान को देखता है जो जोर जोर से सांसें ले रहा होता है और जो यान के हाथों में होता है three coloured angry Buddha lotus जो क्रिस्टल साइन कर रहा होता है और उसके हल्के से फ्लैक्चुएशन के कारण स्पेस भी क्रैक हो रहा होता है और इसके अंदर की खतरनाक डिस्ट्रक्टिंग पावर को कोई भी फील कर सकता था जिसने आसपास के पूरे ही एरिया को लगभग कवर कर रखा था। तभी स्पिरिट किंग थोड़ा सा चौंकते हुए कहता है जो यान, और इसके बाद उसके चेहरे पर बची हुई इसकी एकमात्र आंख काफी डरे हुए तरीके से जुआन के three coloured angry Buddha lotus को देख रही होती है और वो तुरंत ही कहता है ये ये एक एम्परर फ्लेम है। और यहाँ पे जैसे ही उसे एम्परर फ्लेम से बने हुए इस अटैक को देखता है तो काफी ज्यादा डर भी फील होता है। तभी जियान कहता है तुम्हें वेट कराने के लिए मुझे माफ करो, मैं यमराज से बात कर रहा था, तुम्हारे लिए करैया तैयार है, नरक में एंजॉय करना। और इसके बाद जोयान एक मिस्टीरियस स्माइल के साथ अपने एंग्री बुद्धा लोटस को देखता है और उससे स्पिरिट किंग को लॉक करता है। जिसके बाद जोयान कहता है जोयो भागो, और तुरंत ही three coloured angry Buddha lotus को स्पिरिट किंग की तरफ फेंक देता है जो काफी स्पीड से स्पिरिट किंग की तरफ बढ़ने लगता है। और एक ही पल में बड़े अजीब सी स्पीड के साथ three coloured angry Buddha lotus space में ट्रेवल करते हुए स्पिरिट किंग के जस्ट सामने आ जाता है। दूसरी तरफ जोयान ने जब फायर लोटस को फेंका था तब जोयो अचानक से एक पावरफुल रोर करता है जिससे उसकी बॉडी के चारों तरफ पर्पल गोल्डन ओरिजिन कोई फ्लैक्चुएट होने लगती है। और इसके बाद वो ओरिजिन कोई पूरी तरीके से जोयो की बॉडी में फैल जाती है और उसे कवर कर लेती है, जिसके बाद वो अनब्रेकेबल कोई चेन अचानक से इंच दर इंच टूट जाती है। जिसके बाद स्पिरिट किंग कुछ कर पाता उससे पहले जोयो काफी स्पीड के साथ उस जगह से काफी दूर चला जाता है। तभी जोयो को अपने कंट्रोल से बाहर होता हुआ देखकर स्पिरिट किंग तुरंत ही कहता है लिटिल बास्टर्ड।
हालांकि उसे पता था कि इस टाइम पे उसके पास चिल्लाने के लिए टाइम नहीं है, इसीलिए स्पिरिट किंग तुरंत ही अपनी ओरिजिन क्वी को पूरी तरीके से शो करता है और उसके पीछे एक काफी बड़ा व्हाइट ब्लेड कंडेंस हो जाता है और उस ब्लेड का जो साइज होता है वो हजार फीट का होता है और इसके अंदर से इनफाइनाइट किलिंग इंटेंट और रिलीज हो रहा था और ये ब्लेड ऐसा लग रहा था जैसे ये दुनिया को डिवाइड कर सकता हो। जिसके बाद स्पिरिट किंग कहता है प्रोफाउंड रैंडिंग एस्ट्रल ब्लेड। साला मेरे को इस चूतिया नाम का ही समझ में नहीं आया कैसा ब्लेड है। और इसके बाद स्पिरिट किंग अपने हाथ को फ्लक्चुएट करता है और वो व्हाइट ब्लेड सीधा ही एंग्री बुद्धा लोटस की तरफ चार्ज हो जाता है और ऐसा लग रहा था कि इस ब्लेड से एंग्री बुद्धा लोटस को तीन टुकड़ों में बांट दिया जाएगा और इसका इस ब्लेड का कंपैरिजन कोई भी नॉर्मल अटैक नहीं कर सकता था। लेकिन three coloured angry Buddha lotus उसके अंदर कोई भी ऑरा नहीं होता, बल्कि उससे जो ऑरा जनरेट हो रहा होता है वो इतना ज्यादा खतरनाक था कि उसका कंपैरिजन किसी भी इसके लिए अटैक से नहीं किया जा सकता था। हालांकि इस टाइम पे स्पिरिट किंग भी काफी जोर से यहाँ पर होता है क्योंकि उसने जो रेंडरिंग एस्ट्रल ब्लेड को यूज किया था वो उसकी एक मोनार्क कार्ड थी और उसको यूज करने के लिए उसने monarch I mean emperor cultivation level के वॉरियर की पावर का यूज किया था, जिससे एक छोटे से शहर को तो पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय किया जा सकता था। और यह उसका सबसे बड़ा ट्रम्प कार्ड भी था। बस इसका एकमात्र दोष यही था कि इसे यूज करने के लिए ओरिजिन क्वी का काफी ज्यादा यूज करना पड़ता था। हालांकि जो यान के फायर लोटस को देखते हुए उसे उसके सबकॉन्शियस माइंड ने बताया था कि भाई ये अटैक तेरी लंका भी लगा सकता है, इसीलिए अपना सबसे पावरफुल ट्रम्प कार्ड यूज कर। साथ ही इस टाइम पे जोयो भी दूर हवा से इन दोनों अटैकों को एक दूसरे से टकराते हुए देख सकता था। साथ ही यहाँ पे कोई भी देख सकता था कि एक पावरफुल ऑरा हेवन और अर्थ के बीच में काफी बड़े फ्लक्चुएशन को क्रिएट कर रहा होता है और साथ ही साथ इस व्हाइट ब्लेड के सामने थ्री कलर का एंग्री बुद्धा लोटस भी काफी हद तक सप्रेस हो गया था। साथ ही इस जायंट व्हाइट ब्लेड को देखकर जोयान भी अपने थके हुए बॉडी को तुरंत ही घसीटता है और मुश्किल से हवा में खड़ा होता है। साथ ही एंग्री बुद्धा लोटस को क्रिएट करने के लिए जोयान ने अपनी बॉडी की सारी ही ओरिजिन क्वी का यूज कर लिया था। साथ ही एंग्री बुद्धा लोटस की थ्री एम्परर फ्लेम के कारण फैले हुए ऑरे ने तो जोयान को भी चौंका दिया था। हालांकि जोयान के प्रेस्टीज पावर स्पेल ने इस ऑरे को सप्रेस कर दिया होता है, जिससे स्पिरिट किंग ने भी फील नहीं किया था कि ये ऑरा कितना ज्यादा खतरनाक है। जिसके बाद जोयान एक स्माइल के साथ खांसते हुए सामने की तरफ देखता है और इस टाइम पे जोयान की आंखों के सामने सब कुछ धीरे धीरे कामल काला पड़ने लगता है और जोयान लगभग नीचे गिरने लगता है। हालांकि एंग्री बुद्धा लोटस से व्हाइट ब्लेड के टकराने के कुछ ही सेकंडों बाद अचानक से स्पिरिट किंग के चेहरे पे जो खुशी होती है वो गायब हो जाती है और उसके दिल में काफी ज्यादा डर फैल जाता है। और इस टाइम पे उसके दिल में जो डर था वो सेम वैसा ही था जैसा जब उसने ब्लैक नीदरलैंड एम्परर का सामना किया था तब उसे फील हुआ था। और इस टाइम पे उसका दिल काफी बुरी तरीके से कांप रहा होता है, जिसके कारण वो कहता है ये कैसे पॉसिबल है। और इसके बाद वो अपनी सारी स्ट्रेटजी को साइड में रखते हुए तुरंत ही अपनी बची हुई एनर्जी को कंडेंस करता है और पूरी ही पावर के साथ दूर की तरफ भागने के लिए कोशिश करता है। साथ ही वो काफी डरा हुआ भी होता है। उसने कभी भी उम्मीद नहीं की थी कि एक मोनार्च एम्परर लेवल का बंदा इतने खतरनाक हेवन को चैलेंज करने वाले टेक्निक को यूज कर सकता है। हालांकि व्हाइट ब्लेड के और फायर लोटस के एक दूसरे से टकराते ही एक पावरफुल ब्लास्ट होता है, जिसके बाद ऐसा फील होता है कि जैसे एक छोटा सा खंजर पावरफुल फ्लेम्स की समुंदर में तैर रहा हो। यहाँ तक कि वो ब्लेड फ्लेम की थोड़ी सी भी फ्लक्चुएशन को बर्दाश्त करने में कैपेबल नहीं था। दूसरा फायर लोटस केवल थोड़े ही टाइम के अंदर हिलने के बाद स्पिरिट किंग की तरफ दौड़ पड़ता है दूसरा अपने फायर लोटस को कंट्रोल करते हुए उसे स्पिरिट किंग की तरफ चार्ज करने के कारण जो यान को भी काफी ज्यादा पेन हो रहा होता है और इस पेन को जो यान भी बर्दाश्त नहीं कर पा रहा था और दूसरी तरफ वो ब्लड की वोमिटिंग करे जा रहा होता है। भले इस टाइम पे उसने emperor flame heavenly burning body का यूज किया हो, लेकिन इतने लॉन्ग टाइम तक जो यान इसकी पावर को भी बर्दाश्त नहीं कर सकता था, जिससे जोयान अपनी लिमिट तक पहुंच गया होता है। और इस टाइम पे जोयान जो कि हवा से नीचे गिर रहा होता है, जैसे ही जमीन से टकराने वाला होता है कि तभी जोयान के पीछे जोयो अपेयर होता है, जो कि कसकर जोयान को पकड़ लेता है। दूसरा फायर लोटस काफी एक्सट्रीमली स्पीड के साथ स्पिरिट किंग के सामने आ जाता है और भले ही स्पिरिट किंग भागने के लिए अपनी पूरी पावर का यूज कर रहा हो, फिर भी वो उससे बच नहीं पा रहा था। इसलिए स्पिरिट किंग तुरंत ही गुस्से में चिल्लाते हुए कहता है वास्टार्ड, और फायर लोटस को देखता है जो कि यमराज की तरह उससे बढ़ रहा होता है उसकी तरफ, और एंग्री बुद्धा लोटस के सामने वो पावरलेस फील कर रहा होता है। जिसके बाद भागते भागते स्पिरिट किंग अचानक से रुक जाता है और एक पावरफुल रोड के साथ अपनी बॉडी की ओरिजिन क्वी का यूज करके एक एनर्जी बैरियर क्रिएट करता है, जो कि एम्परर कल्टीवेशन लेवल के वॉरियर का एनर्जी बैरियर था। यहाँ तक कि नॉर्मल हेवनली वेपन भी इसे आसानी से तोड़ नहीं सकता था। साथ ही उसकी पावर के साथ ये बैरियर अनब्रेकेबल लग रहा होता है, लेकिन three coloured angry Buddha lotus काफी प्यार से तैरते हुए आता है और इस बैरियर से जाकर टकराता है, जिससे वो बैरियर तुरंत ही गायब हो जाता है। और इसके बाद सीधा ही three coloured fire lotus spirit king से जाकर टकराता है और सीधा का सीधा उसे स्वॉलो कर लेता है और होता है एक पावरफुल ब्लास्ट, जिसके बाद रेड गोल्डन और ब्लू फ्लेम लगभग आधे आसमान को कवर कर लेती हैं। और अब तक तो आधा फॉरेस्ट डिस्ट्रॉय हो चुका होता है, चारों तरफ आग ही आग, मिट्टी रेगिस्तान बन चुकी होती है, जलकर लावे में बदल चुकी होती है और चारों तरफ किलिंग इंटेंट और फैला हुआ होता है और लगभग सौ मील के दायरे में लगभग सब कुछ समाप्त हो गया था। साथ ही इस ब्लास्ट के कोई इफेक्ट के कारण जोयान और जोयो भी उड़ते हुए काफी पीछे तक जाते हैं और एक पेड़ से जाकर टकराते हैं, जिसके बाद जोयान खांसने लगता है और ब्लड की वॉमिटिंग करने लगता है और उसका चेहरा तो पीला पड़ जाता है। साथ ही जोयान का और भी काफी ज्यादा वीक था। दूसरी तरफ जोयो इतने ज्यादा टेंशन में आ जाता है कि वो तो अपने कान और गाल खुजाने लगता है, उसे समझ में नहीं आता कि आखिरकार वो जोयान के लिए क्या करे। तभी जोयान फोर्सफुली हंसते हुए कहता है मैं ठीक हूँ, और इस टाइम पे उसकी आंखों के सामने की डार्कनेस धीरे धीरे दूर होती है। साथ ही उसने थ्री कलर फायर लोटस के फ्यूजन के लिए जरूरी ओरिजिन क्वी को सच में काफी कम माना था। उस क्वी को जोयान ने काफी कम करके आंका था और साथ ही साथ जोयान ने मैक जू और जुमान के साथ फाइट करते हुए अपनी ओरिजिन क्वी का काफी ज्यादा यूज कर लिया था। और यहाँ पे तो जोयान ने बड़ी मुश्किल से ही थ्री कलर के एंग्री बुद्धा लोटस को क्रिएट किया था और उसके बाद लास्ट टाइम पे एंग्री बुद्धा लोटस को कंट्रोल करना, इस पर तो जोयान को और भी ज्यादा प्रॉब्लम आई थी। साथ ही साथ ब्लास्ट के बाद एम्परर फ्लेम के फैमिलियर ऑरे के कारण इस शॉक वेब ने जो कि एम्परर फ्लेम से जनरेट हुई थी जो यान को ज्यादा इफेक्टिव नहीं किया था। जिसके बाद जॉन बड़ी मेहनत से कुछ मेडिसिन पिल्स को निकालता है और उन्हें तुरंत ही स्वैलो कर लेता है, जिससे जॉन का चेहरा कुछ ही टाइम के अंदर फिर से गुलाबी हो जाता है। जिसके बाद जॉन आसमान की तरफ देखता है तो धुआं ही धुआं फैला हुआ होता है और चारों तरफ बंजर भूमि और यहाँ तक कि पहाड़ बिल्कुल समतल हो गए होते हैं। जिसके बाद जोयो उस टाइम को याद करता है जब जोयान ने फर्स्ट टाइम ईतियानचेन के इल्यूजनरी रियलम में एंग्री बुद्धा लोटस का यूज किया था और उस लोटस ने न केवल इल्यूजनरी रियलम के आधे से ज्यादा फॉरेस्ट को डिस्ट्रॉय कर दिया था और उस टाइम पे एल्डर ई की हेल्प से ही जोयान उसे रोक पाया था। और अब तक तो जोयान का कंट्रोल इसमें और भी ज्यादा बढ़ गया था और तीन टाइप के एम्परर फ्लेम से मिलने के बाद इसकी पावर भी काफी ज्यादा बढ़ गई थी। और यहाँ पे जोयान का three coloured angry Buddha lotus कम से कम कैपिटल ऑफ कैओस के पूरे ही जंगल को मिटाने में तो कैपेबल था ही। जिसके बाद जोयान कहता है स्पिरिट किंग की कोई वो मुझे फील नहीं हो रही, क्या वो खत्म हो गया?
और इसके बाद जॉन अचानक से खुश हो जाता है क्योंकि उसे अपने three coloured angry Buddha lotus के रूप में एक एम्परर कल्टीवेशन लेवल के वॉरियर को मारने का कुछ कॉन्फिडेंस तो था, लेकिन वास्तव में ये कारगर भी साबित हो गया था। तभी जियो कॉन्फिडेंस में कहता है, अद्भुत, तुम्हारी ये एम्परर फ्लेम की फ्यूजन स्किल वास्तव में काफी पावरफुल है, चलो जल्दी करो और यहाँ से चलते हैं, यहाँ पे हंगामा बहुत ज्यादा हो गया है। कैपिटल ऑफ कैओस के काफी सारे एक्सपर्ट यहाँ पे तुरंत ही कुछ ना कुछ देखने के लिए आएंगे, हमें तुरंत एकेडमी लौटना चाहिए। और उसकी बात को सुनकर जॉन तुरंत ही अपना सिर हिलाता है और आगे की तरफ भागता है जहाँ मैंग झुओ की डेड बॉडी थी, क्योंकि जॉन को स्टारलाइट साइलेंट स्टेप को कल्टीवेट करना था और इसके लिए उसे स्टारलाइट की जरूरत थी, जो कि इस आदमी से ही उसे कुछ ना कुछ मिल सकता था। जिसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हमें एक झरना दिखाया जाता है, जिसके बाद एक जंगल जहाँ पे एक बहुत पुराने पेड़ के ऊपर जो यान पालथी मारकर बैठा हुआ था और उस पेड़ की पत्तियों ने जॉन को पूरी तरीके से ढक रखा था। जिसके बाद एक लॉन्ग टाइम के बाद जॉन अपनी आंखें खोलता है और इस टाइम पे उसकी बॉडी की जो बेचैनी थी वो भी गायब हो गई थी। साथ ही स्पिरिट किंग के साथ फाइट के बाद जॉन की बॉडी जो कि थक चुकी थी वो भी काफी हद तक ठीक हो चुकी होती है। जिसके बाद जॉन स्माइल करते हुए कहता है, आज के लिए बॉडी ट्रांसफॉर्मेशन पिल और ब्रीथ हिडन टेक्निक का सच में काफी बड़ा योगदान है। जिसके बाद जॉन बगल में पड़ी हुई डेड बॉडी को देखता है जो कि एक्सट्रीम स्टार ग्रुप की मैंग जुओ की डेड बॉडी होती है। साथ ही वो देख सकता था मैंग जुओ की चेस्ट पे काफी बड़ा खूनी निशान होता है, ब्लड पहले ही सूख चुका होता है और बॉडी अकड़ी हुई होती है। तभी जियो कहता है, इसके ऊपर अचानक हमला किया गया था, कोई फर्क नहीं पड़ता इसे पता चला है या नहीं। तभी जोयान भी हल्के से स्माइल करता है और इसके बाद मैंग झो की स्टोरेज रिंग ले लेता है। साथ ही उसे नहीं पता था कि स्टार की पावर को कैसे अब्जॉर्ब किया जाता है, इसीलिए वो केवल एक्सट्रीम स्टार ग्रुप के कल्टीवेशन टेक्निक्स से ही उम्मीदें लगा सकता था। आखिरकार हर कोई स्टार पावर की कल्टीवेशन के लिए यूजफुल नहीं था और अगर वो एक्सट्रीम स्टार ग्रुप के मेंबर बन सकते हैं तो उन्हें सबसे पहले अपनी ओरिजिन कुई में स्टार की पावर को अब्जॉर्ब करने की जरूरत होती थी। तभी जॉन मैंग जो की स्टोरेज रिंग में अपनी स्पिरिचुअल पावर को एंटर करता है और कुछ देर की खोजबीन के बाद जॉन खुश होते हुए कहता है, उम्मीद के मुताबिक। और इसके हाथ जोयान के हाथ में येलो कलर का एक स्क्रॉल दिखाई देता है और स्क्रॉल के ऊपर कुछ वर्ड्स लिखे हुए थे, स्टार एनर्जी सुपर क्लास। और इस बुक को जॉन ऐसे देखता है जैसे उसे कोई ट्रेजर मिल गया हो। और इस स्क्रॉल के ऊपर लगभग एक हजार प्लस वर्ड इस बुक के ऊपर लिखे हुए होते हैं जो कि ऐसे दिख रहे होते हैं जैसे स्टार्स टिमटिमा रहे हो। जिसके बाद जॉन उसमें कुछ चीजें पढ़ते हुए कहता है, कंडेंसिंग स्टार सीड्स। और इसके बाद जॉन कुछ चीजों को याद करता है और जॉन समझ जाता है कि स्टार सीड का मतलब उसके ओरिजिन क्रिस्टल के अंदर एक छोटी सी जगह को क्रिएट करना है और उस जगह पर एंटर होने वाली ओरिजिन कोई स्टार ओरिजिन कोई में बदल जाएगी। जिस।